नमस्कार kisan भाइयों, krishify मंडी अपडेट्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है कृतिक और चलिए जान लेते हैं कि उत्तरप्रदेश की मंडियों में आज यानी कि इकतीस जनवरी को क्या रहे फसलों के दाम। शुरुआत करते हैं धान से। दादरी की मंडी में धान के दाम से चौंतीस सौ इक्यासी रुपये, हापुड़ा की मंडी में थे चौंतीस सौ रुपये, मोट की मंडी में थे तैंतीस सौ नब्बे रुपये, कौशीकला की मंडी में थे तैंतीस सौ चौरासी रुपये, जहांगीराबाद की मंडी में थे तैंतीस सौ इक्यासी रुपये। बाजरे के दाम खुर्जा की मंडी में थे सत्रह सौ छियासठ रुपये, जहांगीराबाद की मंडी में थे सत्रह सौ साठ रुपये, कानपुर की मंडी में थे सत्रह सौ पंचानवे रुपये, उचनेरा की मंडी में थे सोलह सौ पचास रुपये, चौबेपुर की मंडी में थे सोलह सौ बीस रुपये। मक्के के दाम जहांगीराबाद की मंडी में थे दो हज़ार तीस रुपये, सिरसागंज की मंडी में थे दो हज़ार रुपये, दादरी की मंडी में थे उन्नीस सौ रुपये, हापुड़ा की मंडी में भी थे उन्नीस सौ रुपये और सहारनपुर की मंडी में भी थे उन्नीस सौ रुपये। गेहूं के दाम कौशीकला की मंडी में थे इक्कीस सौ रुपये, टुंडला की मंडी में थे इक्कीस सौ रुपये, फिरोजाबाद की मंडी में थे दो हज़ार नब्बे रुपये, घिरोर की मंडी में थे दो हज़ार साठ रुपये, मौनपुर की मंडी में थे दो हज़ार इक्यावन रुपये। मूंग के दाम गाजियाबाद की मंडी में थे आठ हज़ार रुपये, मेरठ की मंडी में थे सात हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये, शामली की मंडी में थे सात हज़ार नौ सौ साठ रुपये, सहारनपुर की मंडी में थे सात हज़ार नौ सौ चालीस रुपये और वाराणसी की मंडी में थे सात हज़ार नौ सौ तीस रुपये। बात की जाए उड़द के दामों की तो चंदौली की मंडी में उड़द के दाम थे आठ हज़ार साठ रुपये, अलीगढ़ की मंडी में थे आठ हज़ार पचास रुपये, आगरा की मंडी में भी थे आठ हज़ार पचास रुपये, दादरी की मंडी में थे आठ हज़ार पचास रुपये और अहिरोरा की मंडी में भी थे आठ हज़ार पचास रुपये। लहसुन के दामों की बात की जाए तो गाजीपुर की मंडी में लहसुन के दाम थे पाँच हज़ार छः सौ रुपये, पलिया कला की मंडी में थे पाँच हज़ार पाँच सौ तीस रुपये, मेंगलगंज की मंडी में थे पाँच हज़ार पाँच सौ दस रुपये, वाराणसी की मंडी में थे पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये, लखीमपुर की मंडी में थे पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। बात करें अरहर के दामों की तो मिर्ज़ापुर की मंडी में अरहर के दाम थे छः हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये, कानपुर की मंडी में थे छः हज़ार चार सौ साठ रुपये, अहिरोरा की मंडी में थे छः हज़ार चार सौ पचास रुपये, फिरोज़ाबाद की मंडी में भी थे छः हज़ार चार सौ पचास रुपये। सरसों के दाम गाज़ियाबाद की मंडी में थे सात हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये, दादरी की मंडी में थे सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये, मुरादनगर की मंडी में थे सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये, सिरसा की मंडी में थे सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये और रायबरेली की मंडी में भी थे सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये। चने के दामों की बात की जाए तो गाज़ियाबाद की मंडी में चने के दाम थे छः हज़ार दो सौ रुपये, तुलसीपुर की मंडी में थे छः हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये, बलरामपुर की मंडी में थे छः हज़ार एक सौ पचास रुपये, गोंडा की मंडी में थे छः हज़ार एक सौ चालीस रुपये और मेरठ की मंडी में थे छः हज़ार पचास रुपये। सोयाबीन के दाम ललितपुर की मंडी में थे पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये।
मूंगफली के दाम कानपुर की मंडी में थे छः हज़ार आठ सौ पचास रुपये, इटावा की मंडी में थे छः हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये, औरैया की मंडी में थे छः हज़ार तीन सौ रुपये, वाराणसी की मंडी में थे छः हज़ार एक सौ तीस रुपये और एटा की मंडी में थे पाँच हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये। जौ के दाम राठ की मंडी में थे तेईस सौ रुपये, टुंडला की मंडी में थे तेईस सौ रुपये, कानपुर की मंडी में थे बाईस सौ चालीस रुपये, इटावा की मंडी में थे इक्कीस सौ पचासी रुपये, फिरोजाबाद की मंडी में थे इक्कीस सौ पचासी रुपये। में बात करते हैं टमाटर की, तो शाहजहांपुर की मंडी में टमाटर के दाम थे सत्रह सौ साठ रुपये, गाजियाबाद की मंडी में थे चौदह सौ पचास रुपये, मुरादनगर की मंडी में थे चौदह सौ रुपये, हापुड़ा की मंडी में थे तेरह सौ साठ रुपये और मवाना की मंडी में थे तेरह सौ पचास रुपये। प्याज के दाम गाजियाबाद की मंडी में थे चौबीस सौ साठ रुपये, अकबरपुर की मंडी में थे चौबीस सौ रुपये, टांडा की मंडी में थे चौबीस सौ रुपये, अलीगढ़ की मंडी में थे तेईस सौ पचास रुपये और दादरी की मंडी में भी थे तेईस सौ पचास रुपये। बात की जाए आलू के दामों की, तो बुलंदशहर की मंडी में आलू के दाम थे एक हज़ार सत्तर रुपये, खुर्जा की मंडी में भी थे एक हज़ार सत्तर रुपये, जहांगीराबाद की मंडी में थे एक हज़ार चालीस रुपये, गाज़ियाबाद की मंडी में थे एक हज़ार पच्चीस रुपये और टुंडला की मंडी में थे एक हज़ार बीस रुपये। किसान भाइयों, ये थे आज के उत्तर प्रदेश के मंडी अपडेट्स। इसी तरह के और अपडेट्स के लिए बने रहिए krishify के साथ। धन्यवाद।